हेलो दोस्तो स्वागत है हमारे चैनल पीजियन मस्ती पे दोस्तो आज का टोपिक होने वाला है कि बारिस के सीजन में मोंसून के सीजन में अपने कबूत्रों का ध्यान कैसे रखें ठीक है थोड़ा दोस्तों दिक्कत आता है देख लो बारिस हुई है पूरा छट गिला है फिन ऊड़ेंगे फिन बारिस आ जाए हवा आ जाए तो भाई कबूतर जाने का डर रहता है ठीक है यह देखो इसलिए भाई और क्या दें बारिस के सीजन में ठीक है यह सब कुछ आज हम आपको इस वीडियो में बताने वाले उससे पहले भाई जो भाई हमारे चैनल पे न लगी क्या गलती रह गई जरूर बता है भाई इससे मुझे भी सीखने को मिलेगा ठीक है लेकिन दोस्तों क्या डालें कैसे करें उससे पहले सबसे पहले यह देखो पहले सफाई करना जरूरी है भाई यह मौनसोन के सीजन में डेली का डेली नहीं तो फिन गंदगी हो ठीक है और दोस्तों यह जो कबूतरी दिख रही है यह वाली यह दोस्तों अभी यह अंडा देने वाली है ठीक है देखो यह पता चल रहा है क्योंकि इसका थोड़ा उपर का फुल गया है नीचा भी और यह सांत से बैठ रही है अभी इसका मतलब है यह अंडा देने वाली वहीर भी अभी ठीक है चलो हमेलोग सफाई करके बता देते हैं आपको आँ यह देखो दोस्तो हुअ के इस से हमां करने वाले सफाई यह ब्लेड से अच्छी तरीके से उसके बाद 하는데 सपाई करणें के बाद वीडियों करते हैं उस्वा इस में रोटी ज्यादा कम यह देख जो जादा कम ने नियूए थोड़ा कम बाजरा के सलव बार्जळा ayam कबощर को भी गर्मी की दिरोत है तो दोस्तों इसमें ठोड़ा सा रोटी डाल लें ठीक है यह देख चलें ऐसा फ्यूट देना है अभी हम डालते है अच्छे माद देखो अंधर ही डालना है दोस्तों क्या है अगर बाहर डालेंगे तो कब stiff की कि आदत क्या है हम लोग के बाहर आते मान सब से पहले उड़ेंगे उसके बाद ना उना खाएंगे ठीक है उससे अच्छा अंदर ही डाल दें जगा तो हई ठीक है हम डाल के अभी आपको बताते हैं तब तक वीडियो श्टॉप करता हूं कि दोस्तों अगर आपको लॉफ्ट में दाना देना है तो दो तरह से आप दे सकते हैं एक तो आप लॉफ्ट को साफ करके दूसरा अगर आपके पास ऐसा ढखकन उककन हो कटोरी जैसा तो इसमें दाना को ऐसे करना है और इसे कबूतर के सामने रख देना है ठीक है अभी अपे बैसे एसे सब जगह देना एक ही जगह नहींए तो लडाई कर लिगंगे गञार नहीं है तो भी कोई बात नहीं एंसे लॉफ्ट साफ कर लेना है और एसे भीट डियना है यह भी आभ देख हूं अग्छर मा तोरी में देंगे तो ज्यादा अच्छा रहेगा यह देख लो कि अभी दोस्तों थोड़ा हमको अभी सर्शोल आके डालना है क्या है मोसम ठेंडा हो गया है अच्छ बारिस गिरी तो मैं सोच आपको वीडियो बना के दिखा दूं हमारे बहुत सारी छोटे भाई होते हैं जिनको तकलीफ होता और दोस्तों जो आपके उढने वाले कभूतर हैं उनको मत खोलें बारिस में यह तो फालतू में भीगेंगे बीमार पढ़ेंगे तो अभी यह दो कब उतर को दोस्तों हम नीचे डाल देंगे यह लोग नीचे आएंगे और खाना शुरू कर देंगे इधर डाल देंगे हम लोग यहां पर डाल दींगे अभी यह लोग नीचे आएंगे खा लेंगे ठीक है और यह लोग तो अपना खाई रहे हैं यह देखो जिसको दीए है तुम यह को पानी रगते हैं यह है जाले को ट्मственasan सब्सक्राइब समय-थैष्यक देखने सब्सक्राइब करें है फिल युद्धि नरट में यह कि यह किसे समय रहंता है का थाहिता है कि व्यागतर का लोए जहदा अच्छा रहेगा क्या पर काट देंगे तो वह उड़तों पाएगा नहीं लेकिन क्या दोस्तों नहीं काटता कबुतरों का बहुत ज्यादा लग जाता है और दूसरी बात है इतना देड़ तक कबुतर को उड़ा होना तो अच्छा भी नहीं लगता हमको सब उनने वाले ठीक है चलो भाई इसे आज का वीडियो बस इतना ही अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करना और दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब करो यार चैनल को आप लोग सब्सक्राइब नहीं करते हैं ठीक है चलो दोस्तों भाई